Hello student, board exam वाले स्टूडेंट्स के लिए एक बड़ी खुशखबरी आ रही है कि UP Board में 30 परसेंट पाठ्यक्रम हुआ कम, बचा हुआ तीन भागों में किया जाएगा पूरा। यानी कि UP Board में 30 प्रतिशत syllabus को कम कर दिया गया है। किस क्लास से किस क्लास तक कम किया गया है, सब कुछ इस video में मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो video को लास्ट तक देखते रहिए और video को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए क्या है पूरी खबर कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद UP Board द्वारा संचालित स्कूलों में कक्षा छः से इंटरमीडिएट तक के पाठ्यक्रम को तीस फीसदी कम कर दिया गया है। यानी कि class 6 से class 12 तक 30 परसेंट syllabus को कम कर दिया गया है। कोरोना आपदा के चलते वर्तमान शैक्षिक सत्र में ऑनलाइन कक्षाएं ही जैसी तैसी पढ़ाई जा रही हैं। वहीं सरकारी स्कूलों के कई विद्यार्थियों के पास ऑनलाइन कक्षाएं पढ़ने के लिए पर्याप्त संसाधन भी नहीं हैं। तो यहाँ पर कहा गया है कि ऑनलाइन जो है एजुकेशन चल रहा है, लेकिन कुछ स्टूडेंट हैं जिनके पास संसाधन नहीं है। ऐसे में पाठ्यक्रम घटाए जाने से विद्यार्थियों को बड़ी राहत मिलेगी। हर महीने विद्यार्थी को कितना कोर्स पढ़ाया जाएगा, इसका पूरा ब्यौरा शैक्षिक कैलेंडर में होगा। यानी कि एक कैलेंडर, शैक्षिक कैलेंडर बनाया जाएगा जिसमें हर महीने क्या-क्या पढ़ाया जा रहा है उसका पूरा ब्यौरा दिया जाएगा। शिक्षक पढ़ाई ढंग से करा रहे हैं या नहीं, इसकी मॉनिटरिंग के लिए विद्यालय, जिला, मंडल व राज्य स्तर पर स्टैंडिंग ऑपरेटिंग प्रोसीजर को निर्मित किया जाएगा। आगे देखिए क्या है पूरी खबर की उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद के स्कूलों में जो बाकी 70 परसेंट कोर्स जो पढ़ाया जाएगा, यानी कि जो 30 परसेंट कम होगा, 70 परसेंट बचेगा, उसे भी तीन भागों में विभाजित किया जाएगा। पहले भाग में पाठ्यक्रम का वह हिस्सा होगा जिसे कक्षावार, विषयवार और अध्यायवार video बनाकर ऑनलाइन पढ़ाया जाएगा। यानी कि यहाँ पर ऑनलाइन जो एजुकेशन है उस पर जोर दिया जा रहा है और स्वयं प्रभा व दूरदर्शन पर प्रसारित किया जाएगा, यानी कि दूरदर्शन पर भी इसे प्रसारित किया जाएगा। दूसरे भाग में वह हिस्सा होगा जो विद्यार्थियों द्वारा स्व अध्ययन किया जा सकता है, यानी कि जो विद्यार्थी सेल्फ स्टडी कर सकते हैं उनको भी यहाँ पर कहा गया है। वही तीसरे भाग में पाठ्यक्रम का वह हिस्सा होगा जो प्रोजेक्ट वर्क के माध्यम से छात्रों को दिया जा सकता है। आगे क्या कहा गया कि UP Board के उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने बताया कि विषय विशेषज्ञों की मदद से कक्षावार, विषयवार और अध्यायवार शैक्षिक कैलेंडर तैयार किया जा रहा है। हर महीने विद्यार्थी को कितना कोर्स पढ़ाया जाएगा इसका पूरा ब्यौरा शैक्षिक कैलेंडर में होगा। शिक्षक पढ़ाई ढंग से करा रहे हैं या नहीं, इसकी मॉनिटरिंग के लिए विद्यालय, जिला, मंडल व राज्य स्तर पर स्टैंडिंग ऑपरेटिंग प्रोसीजर को निर्मित किया जाएगा। विषय विशेषज्ञों द्वारा प्रत्येक कक्षा के लिए प्रश्न बैंक बनाकर माध्यमिक शिक्षा परिषद वेबसाइट www.upmsp.edu.in पर अपलोड किया जाएगा। यानी कि कुछ आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स भी दिए जाएंगे UP Board के ऑफिशियल वेबसाइट पर, ठीक है। विषय विशेषज्ञों के द्वारा जो प्रश्न बैंक है उसको भी बनाकर दिया जाएगा ताकि आपके एजुकेशन में, आपके तैयारी में अच्छे से हो सके तैयारी, ठीक है। तो ये थी पूरी खबर। इसका सीधा सीधा मतलब है कि कक्षा 6 से कक्षा 12 तक 30 परसेंट आपके syllabus को कम कर दिया जाएगा। तो ये थी पूरी खबर और आपको ऑनलाइन पढ़ाई करनी होगी। तो I hope कि आपको ये न्यूज़ अच्छे से समझ में आ चुका होगा। इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए जो कि आपके साथ पढ़ रहे हैं। तो इस video में फ़िलहाल इतना ही।